और अब खबर कानपूर हिंसा से जुड़ी जहां कानपूर हिंसा में पंडिंग के आरोपी हाजी बसी को पुलिस ने गिरपतार कर लिया A.B.P. गंगा के पास गिरपतारी के बाद का एक्स्क्लोसिब वीडियो है जुसमें पुलिस के साथ हासी बसी खड़ा हुआ देख रहा है वो तस्वीर भी आपको दिखाएंगे जहां लखनव से कल ही कानपूर क्राइम ब्रांच की टीम ने उसे गिरपतार किया वसी से छाबने थाने में पूश्टाच हो रही है और आज कोट में इसे पेश करने की बाद से रिवांट पर भी लिया जा सकता है दरसल तीन जून को कानपूर में कोई हिंसा की मामले में तीन F.I.R. दरश की गई थी इन तीनों में हाजी बसी बांचित अभ्यूक था जोकी एक महिने से पराड़ चल रहा था कानपूर पुलिस ने हाजी बसी की तलाश में दिल्ली और कई अन्य स्थानों पर अपनी जीमों को लगा रखा था कल कानपूर पुलिस को अपने सूत्रों से जानकारी मिली थी कि हाजी बसी की लोकेशन लखनव के अमोसी एरपोर्ट के आसपास की है जिसके बाद तुरंत कारवाई करते हुए हाजी बसी को धर्द बोचा गया हाजी बसी पर हिंसा के लिए क्राउड पंडिंग करने का आरोप है और ये एक्स्क्लूसफ तस्वीर आपको दिखा रखे हैं जहां गिरफतारी के बाद का ये वीडियो है जब पुलिस ने हाजी बसी को लखनव से गिरफतार किया उसके बाद किये तस्वीर पुलिस के अधिकारियों का कहना है कि लोकेशन लगातार जाची जा रहे ही थी एक महिने से हाजी वसी फरार था और उसके अभ्यूक्ट वांशित अभ्यूक्ट होने के नाते इसके लिए पुलिस ने कई सारी टीमें लगा रखी थी और कल रात में जब लोकेशन मली तो हाजी वसी को गिरफतार कर लिया गया हाजी वसी पर जो कानपूर में हिंसा हुई थी जो उनको उसमें क्राउड फंडिंग करने का आरोप है और जो तीन मुकद में लिखे गए थे बेकन के निठाने में उन तीनों में वांशिक अब्यूक्ट के रूप में हाजी वसी की तलाश की जा रही थी और किस-किस का रहा है और किसने शहर के माहौल को बिगालने की कोशिश की इन सभी सवालों के जवाब अब हाजी वसी से पूछे जाएंगे कानपूर से कैमरमेन पंकर निगम के साथ रतीश त्रवेदी एबीपी गंगा एबीपी गंगा खबर आपकी जवाब की